करक राश शिवालों और दोस्तों यह बात तो आप जानते ही होंगे जब ग्रह गोचर स्थान परिवर्तन करते हैं तब हमारे जीवन में उनका व्यापक प्रभाव होता है और दोस्तों कल से आप सभी के जीवन काल में कुछ ऐसी बड़ी घटना होने वाली है जिससे आप सभी का जीवन बदल जाएगा आपके घर घर जाकर सब को मिठाई खिलाना पड़ेगा इतनी बड़ी खुश खबरी आप सभी को मिलने वाली है दोस्तों लेकिन इसके लिए आपको कौन सी बातों का ध्यान रखना है इस वीडियो में हम आपको हर एक बात विस्तार से बताएंगे बस आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी मातारानी के सच्चे भक्त हैं प्यार भक्त हैं सर्व प्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा मातारानी का सीधा आशिरवाद आप सभी को प्राप्त होगा आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा जी हाँ दोस्तों और यदि आप हमारे इस चैनल पर नए आय हुए हैं तो प्यारे दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि हम आप सभी के लिए इस प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारी के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। आठ से दस घंटे लगातार आपकी कुंडली का विशलेशन करने के बाद इतना महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी के लिए लेकर आते हैं जो आपके लिए बहुत ज्यादा भाग्यशाली साबित होता है और दोस्तों इसके बदले में हम आपसे कुछ भी नहीं चाहते हैं ब पैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा इसी के साथ दोस्तों आप सभी को बता दे कल से आपका और आपके परिवार का एक-एक सपना सच होने वाला है जो आप कभी सपने में नहीं सोचे थे आपको वह चीज मिलाने वाली है दोस्तों वह कहते हैं भगवान जब देते हैं छप का परदा फट जाएगा क्योंकि मंगल ग्रह का परिवर्तन हो चुका है और शनी ग्रह आपका कुंडली में विराजमान कर चुके हैं इसलिए अब आपका जीवन में बहुत बड़ी मुसीबत आने वाला है शनी ग्रह आपका जीवन में बहुत बड़ा मुसीबत खड़ा कर सकता है इसलिए आपको बहुत ज्यादा सतर्क रहना होगा बहुत ज्यादा आपको सावधान रहना होगा आपको बता दें कि यह जो समय आपके लिए निर्माण हुआ है यह समय आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है यह समय आपका जीवन के लिए सर्वश्रेष्ट समय आपके जीवन में बहुत तेजी से परिशानी बढ़ रहा है। आप अपने जीवन में पिछले कुछ सालों से बहुत ज्यादा समस्याओं का सामना कर रहे हैं। मेरे प्यारे, मुझे यह भी पता है कि पिछले कुछ सालों से आपके उपर एक दुश्मन का नजर पड़ा हुआ है। ये दुश्मन आपको जान से मारने की कोशिश कर रहा है। आपको बता दें। ये दुश्मन आपके उपर कई बार काला जादू कर चुका है। आपको जान से करने के लिए कई बार आपके उपर तांत्रिक क्रियाएं कर चुका है। लेकिन आपका दुश्मन हर बार नाकाम्याब रहा है। क्योंकि आपके उपर कुल देवी देवता का अशीरवाद बना हुआ है। आपका रक्षा स्वयम कुल देवी देवता कर रहे हैं इसलिए दुश्मन चाहकर भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ पा रहा है लेकिन आपका दुश्मन ने जो जादू टोना किया है उसका असर आपका दैनिक जीवन पर जरूर पड़ा है इसलिए आप जो कुछ सोचते हैं आप जो अपने जीवन में करना चाहते हैं वह बिल्कुल भी नहीं होता है आप जो सोचते हैं उसका हमेशा उल्टा ही होता है जिस वजह से आप अपने जीवन से बहुत अधिक तंग हो चुके हैं आपका इस जीवन से मन भर चुका है आपको बता दें कभी-कभी आपके ज अब आपको अपने जीवन से बिलकुल भी नाराज नहीं होना है, अब आपकी जीवन की सारी समस्याएं खत्म होने वाला है, मुझे पता है आपको पैसों की बहुत ज्यादा दिक्कत है, आपको धन दौलत से जुड़ी समस्या है, आपको घर-परिवार के लोगों से भी होने वाला है, आपका जीवन का सरा दुख दर्द हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा, साथ ही आप अपने जीवन में जितना ज्यादा परेशानियों का सामना कीए है, जितना ज्यादा आप दुख तकली ज्खेले हैं, उतना ही ज्यादा अब आपको खुशी मिलने व जी हाँ, अब आपके साथ इतना बड़ा चमतकार होने वाला है, और यह चमतकार आप अपने आँखों से देखेंगे, इसलिए आज का ज्योतिश कार्यक्रम बिल्कुल भी मिस मत करना, आज का ज्योतिश कार्यक्रम बहुत खास और महत्तोपूर्ण है, ज्योतिश कार्यक्रम म साथ ही भगवान शनिदेव महाराज के जो भी सच्चे भक्त इस जोतिश कार्यक्रम को देख रहे हैं, वे सभी लोग नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में पांच बार जै शनिदेव महाराज, जै शनिदेव महाराज अवश्य लिखें। यह व्यक्ति आपके आसपास ही रहता है, यह व्यक्ति आपके आसपास ही रहकर आपका जीवन बरबाद कर रहा है, आपको बता दें, आप हमेशा अपना किस्मत का दोश देते हैं, आप हमेशा अपना भाग्य का दोश देते हैं, लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है, आपका भ जीवन में तमाम प्रकार की परेशानियां देखने को मिलता है। यही एक इनसान है जिसके वजह से आपके जीवन में बहुत बड़ी-बड़ी मुसीबतें देखने को मिलता है। आपको बता दें। यह व्यक्ति आपका दुश्मनी में पूरी तरह से पागल हो चुका है। औ आपका जो सबसे करीबी है उसी का सच्चाई आपको बताने वाले हैं। आपको बता दें, जो आपका सबसे करीबी है, वही आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। और इस बात का आपको जरा भी अंदाजा नहीए। लेकिन आज इस जयोतिश कारेक्रम में उस व्यक्ति का हक इकत बात कर रहूंगा यह व्यक्ति सामने से आपका शुभ चिंतक बनने का नाटक करता है और पीठ पीछे छुरा घोप का काम करता है तो आखिरी यह व्यक्ति कौन है इस व्यक्ति का क्या नाम है सब कुछ आपको इस ज्योतिश कारेक्रम में बताने वाले हैं लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूँ अगर अभी तक आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस चैनल के साथ जुड़ जाए क्योंकि रोजाना इस चैनल पर आपको ऐसे ही ज्यान वर्धक जानकारी मिलने वाला है इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आपका दुश्मन का कड़वी सच्चा इस ज्योतिश कार्यक्रम के माध्यम से आपको बताने वाले हैं साथ ही मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आखिर आपके जीवन में इतना ज्यादा दुख दर्द क्यों है आख साथ ही आपको यह भी बताएंगे कि आपके जीवन में कौन-कौन सा बड़ा बदलाव होने वाला है आपके जीवन में में कौन-कौन सा चमतकार होगा क्योंकि आप पिछले पांच सालों से बहुत ज्यादा दुख तकलीफ जहेल रहे हैं पिछले पांच सालों से बहुत ज आपका करमों का हिसाब हो चुका है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। कर्म का फल दता भगवान न देव महाराज ने आपका करमों का हिसाब कर दिया है। और इसे लिए अब आपका जीवन बदलने वाला है। अब आपका किस्मत सूरज की तरह चमकने वाला है। किसी ने सची कहा था, भगवान जब देते हैं तो छप पर फाड़ के देते हैं और ऐसा ही कुछ अब आपके साथ होने वाला है। खुशी से नाचने लगोगे। ऐसा खुशखबरी आपके लिए लेकर आया हूँ। जी हाँ, आपको बता दें, जिस खुशखबरी का आप सालों से इंतजार कर रहे थे, अब वह अगले 12 से 24 घंटे के अंदर आपको मिलने वाला, क्योंकि मंगल ग्रह अपना परिवर्तन कर चुके हैं, और यह परिवर्तन आपके लिए बहुत ही शुब साबित होगा, इसलिए आप से हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ। जोतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, क्योंकि ऐसा खुशखबरी दोबारा फिर कभी नहीं मिलेगा। जी हाँ, आप सभी को बता दें, कल युग में पहली बार इतना बड़ा खुशखबरी आपको मिलने वाला है। जी हाँ, इतना बड़ा खुशखबरी आज तक किसी भी व्यक्ती को नहीं मिला था। आप बहुत किस्मत वाले हैं, आप बहुत भाग्यशाली हैं, जो आपको इतना पुलकुल सही सुन रहे हैं। आज तक मेरा भविश्यवानी गलत नहीं हुआ। और इसलिए मैं 100% गारंटी के साथ बोल रहा हूं। अगर आपको विश्वास नहीं है तो मेरा भविश्यवानी गलत साबित करके दिखाओ। मैं भविश्यवानी करना छोड़ दूँगा। त और कमेंट बॉक्स में तीन बार जय माता दी जय माता दी अवश्य लिखें। आईए आप सभी को बता दें। अगले 12-24 घंटे अंदर के अंदर आपको किसी से भी यह राज्य की बात नहीं बताना है। जी हां किसी को कानो कान खबर नहीं लगना चाहिए कि अगले 12-24 घं देखिये। वक्त से ज्यादा जिन्दगी में अपना और पराया कोई नहीं होता। वक्त अपना होता है तो सब अपने होते हैं और वक्त पराया हो तो अपने भी पराय हो जाते हैं। वक्त कहता है मैं फिर नहीं आउंगा। क्या पता मैं तुझे हसा आंगा या रूलाउं जीना है तो इस पल को ही जीलो क्योंकि इस पल को मैं अगले पल तक नहीं रोक पाऊंगा घड़ी की फितरत भी अजीब है हमेशा टिक-टिक कहती है मगर ना खुद टिकती है और ना दूसरों को टिकने देती है I hope यह सुंदर अनमोल ग्यान आपको अच्छा लगा होगा तो जियोतिश कार्यक्रम को अपने प्यारे हाथों से एक लाइक अवश्य करें और कमेंट बॉक्स एयूएम नमह शिवाय जरूर लिखें इश्वर की कृपा से आपकी समस्त समस्याएं दूर हो जाएंगा चलिए बात करते हैं अगले 12 से 24 के अंदर आपको कौन सी बड़ी खुश्खबरी मिलने वाला है तो अगले 12 से 24 घंटे के अंदर आपको पूरे 25 करोड का खजाना मिलने वाला है जी हाँ आप बिलकुल सही सुन रहे हैं और यह चमतकार माता रानी की कृपा से होने वाली है आपकी जिंदगी पूरी तरह से बरबाद होने की कगार पर है इसलिए यह समय बिलकुल भी सोच विचार करने का नहीं है इस समय जितना जल्दी हो सके इस व्यक्ती से दूर हो जाओ दो दोस्तों आपका सबसे पुराना दुश्मन इस नाम का व्यक्ती है यह व्यक्ती आपका सबसे पुराना दुश्मन है इस व्यक्ती के साथ आपका क्या रिष्टा है और इस व्यक्ती का क्या नाम है सब कुछ आपको विस्तार से बताने वाले हैं आपको बता दें यह व्यक्ति समय समय पर आपके उपर जादू टोना करते रहता है ताकि आपका और आपका पूरे परिवार का जिंदगी बरबाद कर सके और इसका सबूत यह है कि कई बार आपके घर में लड़ाई जगडा हुआ है कई बार आपको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ा है और इसका सिर्फ एक ही कारण है कि यह व्यक्ति आपके उपर जादू टोना कर रहा है इसलिए इस व्यक्ति से आपको बच के रहना होगा इस व्यक्ति से आपको सावधान रहना होगा आज का यह जियोतिश कार्यक्रम बड़ा ही खास है और खास आपके लिए इस जियोतिश कार्यक्रम का निर्मान किया गया है इसलिए इस जियोतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना जियोतिश कार्यक्रम को बिलकुल भी मिसमत करना और हाँ इस वडियों में बताई गई सभी बातों को ध्यान से सुनना अब आपका किस्मत हजार गुना तेज चमकेगा क्योंकि आपका भाग्यका रेखा बदल चुका है और अब आपको सोने की अंडा देने वाली मुर्गी हाथ लगेगा इसलिए सबसे छुपाकर जियोतिश कार्यक्रम को अकेले में देखना धन की देवी माता लक्षमी की आशीरवाद से अब आपका जीवन में बहुत बड़ा बवाल होने वाला है सिर्फ बारह से चौबीस घंटे के अंदर धन की देवी माता लक्षमी आपका जीवन में बहुत बड़ा खेल करेगी और आपका किस्मत पूरी तरह से बदल कर रख देगी आपको बता दें अब खुशियों की घंटी बजने वाली है और खुशखबरी का कॉल आने वाला है जी हाँ आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं इतनी बड़ी खुशखबरी अब आपको मिलने वाला है खुशखबरी सुनकर आपका घर परिवार खुशी से जूम उठेंगे आपका घर परिवार खुशी से नाचने लगेंगे जी हाँ आपको बता दें सिर्फ 12 से 24 घंटे के अंदर एक नहीं दो नहीं पांच बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है और एक बड़ा सर्प्राइज मिलेगी जी हाँ धन की देवी माता लक्षमी की आशीरवाद से आपके जीवन में इतना बड़ा और भयंकर चमतकार होने वाला है ज्योतिश कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ अगर अभी तक आप लोग इस जीवतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किये हैं तो इस जीवतिश कार्यक्रम को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें और धन की देवी माता लक्षमी की जो भी सच्चे भक्त इस जीवतिश कार्यक्रम को देख रहे हैं वे सभी लोग नीचे कमेंट बॉक्स में पाँच बार जैमाम, लक्षमी जैमा, भवानी जैमा, दुरगा अवश्य लिखें आपको बता देना तैंटीस करोड देवी देवताओं ने दे दिया बड़ा संकेत अब आपका जल्वा सारी दुनिया देखेगी आपको बता दें अब आपके जीवन में कई ऐसी बड़ी-बड़ी घटनाएं होने वाला है जिससे आपका जिन्दगी पूरी तरह से बदल जाएगा आपको बता हाथ जोड़कर सच्चाई बता रहा हूँ अगले 12-24 घंटे के अंदर आपके घर यह एक देवी आने वाली है जो आपकी जिन्दगी को बदल कर रख देगी लेकिन अगले 12-24 घंटे तक आपके उपर दुश्मन का कड़ी नजर रहने वाला है दुश्मन से आपको अगले 12-24 गंटे तक सावधान रहना होगा क्योंकि इन 12-24 गंटे तक 24 गंटे के अंदर दुश्मन आपके उपर जानलेवा हमला कर सकता है इस बात का ध्यान रखना इस समय आपका दुश्मन पूरी कोशिश में में रहेगा कि आपकी खुशियों में किस तरह से आग लगाया जाए लेकिन दुश्मन आपका कुछ नहीं बिगाड पाएंगे क्योंकि आपके उपर 33 करोड देवी देवताओं का आशीरवाद है आपके उपर 33 करोड देवी देवताओं का कृपा है इसलिए अब आपका कोई कुछ नहीं बिगाड पाएगा अब दुश्मन भी आपके सामने घुटने टेक देंगे जी हाँ, ऐसा ऐसा बदलाव अब आप अपने आँखों से देखेंगे अब सोने की रत पर स्वर होगा आपका किस्मत ऐसा बड़ा बदलाव आपका कुंडली में होने जा रहा है आपको बता दे अब आप जो कुछ भी हासिल करना चाहते हैं आप आसानी से हासिल कर लेंगे ऐसा समय का निर्मान हो चुका है अगले 12 से 24 घंटे के अंदर आपके घर पुलिस आएगी जी हाँ आप बिलकुल सही सुन रहे हैं ब्रम्मा का लिखा कोई नहीं मिटा सकता है अगले 12 से 24 घंटे के अंदर आपके घर पुलिस आएगी अब आपको कोट का चहरी का चक्कर लगाना पड़ेगा इस ज्योतिश कार्यक्रम को मजाक में मत लेना नहीं तो जिन्दगी भर पच्टाते रहो जिन्दगी भर रोते फिरो आपको बता दें सिर्फ 12 से 24 घंटे के अंदर ग्रिह गोचर में एक ऐसा बदलाव होगा जो आपको रोने पर मजबूर कर देगा की आपको बता दें आपके उपर बहुत बड़ा इल्जाम लगने वाला है जी हाँ आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं जिन लोगों को आप अच्छा समझते वही व्यक्ती अब आपके खिलाफ हो चुका है वही व्यक्ती अब आपका दुश्मन बन चुका है इसलिए समय रहते सतर्क हो जाईए समय रहते इन लोगों से दूर हो जाईए नहीं तो आपकी जिन्दगी नरक के सम्मान हो जाएगा इसलिए इस जियोतिश कार्यक्रम को बिल्कुल भी मिसमत करना और शांत दिमाग करके पूरा ज्योतिश कारिक्रम अंत तक देखना आज की इस ज्योतिश कारिक्रम में कुछ ऐसा सच्चाई आपको बताने वाले हैं जिसे सुनकर आप भी चौक जाएंगे जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं बहुत बड़ी गुप्त खबर आपके लिए लेकर आ चुका हूँ ये गुप्त खबर आपकी जिंदगी पूरी तरह से बदल कर रख देगा परन्तु अगले 12 से 24 घंटे तक आपको कोई भी गलती नहीं करना है भूल से भी आपको यह गलत नहीं करना है जो आपको इस जियोतिश कार्यक्रम में बताने वाले हैं जियोतिश कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ अगर अभी तक आप लोग इस जियोतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किये हैं तो इस जियोतिश कार्यक्रम को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें और माता रानी के जो भी सच्चे भक्त इस जियोतिश कार्यक्रम को देख रहे हैं वे सभी लोग नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में पांच बार जय माता दी जय माता दी अवश्य लिखें यकीन मानिये सिर्फ बारह से चौबीस घंटे के अंदर माता रानी के आशीरवाद से आपको एक साथ तीन बड़ी खुशखबरी और पांच बड़ा सर्प्राइज मिलने वाला है जी हाँ आप बिलकुल सही सुन रहे हैं ऐसा ही अब आपके साथ होने वाला है अब जश्न मनाने की तैयारी कर लो और पूरे गांव महले में मिठाई बंटवा दो अब आपका मन खुशी से भर जाएगा जी हाँ मेरे प्यारे आज के इस ज्योतिश कार्यक्रम में जो महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं जो आज इस ज्योतिश कार्यक्रम में आपका कुंडली का विशलेशन करके जानकारी देने वाले हैं उसे सुनकर आपका पैरों तले जमीन खिसक जाएगा जी हाँ इतना बड़ा और भयंकर जटका लगेगा यहाँ तक कि आपका हाथ और पैर दोनों का अपने लगेगा जी हाँ यह ज्योतिश कार्यक्रम कोई ऐसा वैसा ज्योतिश कार्यक्रम नहीं है यह ज्योतिश कार्यक्रम आपके लिए रामबान साबित होने वाला है आपको बता दें आपको अच्छी अच्छी बातें सब कोई बताता है लेकिन आज जो कड़वी बातें हम आपको बताने वाले हैं उसे सुनकर आपको अचानक बहुत बड़ा जटका लगेगा आपको बता दें आपका कोई अपना ऐसा व्यक्ति है जो आपको पिछले कई सालों से कई महीनों से बरबाद कर रहा है, आपके उपर जादू ठोना कर रहा है, आपके उपर तंत्र मंत्र कर रहा है, और इस बारे में आपको बिल्कुल भी जानकारी नहीं है, आप इस बात से पूरी तरह से अंजान है, आपको ऐसा लग रहा है कि आपका जिन्दगी बिल्कुल सही चल रहा है आपका जीवन में सब कुछ सामान्य है लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आपका जीवन में कुछ भी सामान्य नहीं है जी हाँ आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं आपका जीवन में कुछ भी सामान्य नहीं है और जब आप इस सच पुछाई के बारे में सुनेंगे तो आपको बिल्कुल भी यकीन नहीं होगा। मेहनत करने में कोई भी कसर नहीं छोडा है, आपने भी दिन रात मेहनत किया है। आप अपने जीवन गरीबी में बिता रहे हैं आपका जीवन में बहुत संघर्ष है कभी कभार छोटी मोटी खुशियां आपको मिल भी जाता है लेकिन वह खुशियां ज्यादा दिन तक आपका जीवन में नहीं रहता है और इन सभी मुसीबतों का कारण सिर्फ एक ही इनसान है जी हाँ आप बिलकुल सही सुन रहे हैं आपके जीवन में जो भी परेशानी चल रहा है जो भी दुख तकलीफ चल रहा है सिर्फ और सिर्फ यह एक इनसान की वजह से यह व्यक्ति इनसान के रूप में आपके लिए जहरीला साप है यह व्यक्ति दिन रात आपके हिसाब रहता है और आपका जिंदगी बरबाद करने के लिए तरह तरह का प्लानिंग करते रहता है और अब यह व्यक्ति एक नया चाल चलने वाला है ताकि आपका जिंदगी बरबाद कर सके, ताकि आपका जिंदगी मिट्टी में मिला सके, लेकिन आपको बिलकुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है, आपको बिलकुल भी परेशान होने की आवश्य शक्ता नहीं है, क्योंकि दुश्मन चाहे कितना भी जोर लगा ले, उपर पड़ने वाला है और आपका जीवन में बहुत भयंकर बदलाव होगा आपको बता दें अब आप देखेंगे कि आपका जिंदगी में तीन बड़ा और महा परिवर्थन होने वाला है जी हाँ आप बिलकुल सही सुन रहे हैं अचानक आपके जीवन में जो महा परिवर्तन होगा उसे देखकर आपको अपने आँखों पर यकीन नहीं होगा लेकिन आपके जीवन में ऐसा बड़ा-बड़ा बदलाव होगा कि दुनिया वाला देखते ही रह जाएंगे और आप बहुत उंचाई तक पहुँच जाएंगे आप सफलता की सबसे उंची शिखर पर पहुँच जाएंगे इस बात की फुल गारंटी है आपको बता दें आप अपने जीवन में बहुत कुछ खोए हैं लेकिन पहली बार आप अपने जीवन में बहुत कुछ पाने वाले हैं आप अपने जीवन में बहुत कुछ हासिल करने वाले हैं, आप अपने जीवन में बहुत बड़ी-बड़ी सफलता हासिल करने वाले हैं, आपको बता दें, आप अपने जीवन में जितना ज्यादा दुख तकलीफ सहे है, उतना ही ज्यादा अब आपको लाभ मिलने वाला है, उतना ही ज्यादा अब आपको खुशी मिलने वाला है। आपको बता दें, आप पिछले समय अवधी में जो परेशानियों का सामना किये थे, उसका परी-परिणाम अब आपको मिलने वाला है। आप बहुत सारे लोगों को देखे होंगे कि दो नंबर का काम करके बहुत बड़ी बड़ी कामयावी हासिल कर लेते हैं, गलत कार्य करके आप से बहुत आगे निकल चुका है और आप से ज्यादा मान सम्मान भी कमाते हैं और आप बहुत इमानदारी से रहते हैं, आप कभी कि किसी के साथ गलत नहीं करते हैं, कभी किसी को आप धोखा नहीं देते हैं, लेकिन फिर भी दुनिया वालों ने आपका कभी कद्र नहीं किया, आपकी अच्छाई को कभी किसी ने देखा ही नहीं, लेकिन अब आपके जीवन में अचानक बहुत बड़ा बदलाव होने वाला, आपका कुंडली में बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है और आपका किस्मत का पासा पलटने वाला है। इस आपको बता दें, अब आपका किस्मत सूरज से भी तेज चमकेगा, ऐसा चमतकार अब आपके जीवन में होने वाला है। अगले 12 से 24 घंटे के अंदर यह एक घटना आपके साथ होकर रहेगा और यह घटना आपको रंग से राजा बना देगा, यह घटना आपको करोडपती बना देगा। आपको बता दें, आपका समय बदल चुका है, अब आपका जिंदगी पहले जैसा नहीं रहेगा, अब आपका जिंदगी में बहुत बड़ा और भभभयंकर बदलाव होने वाला है, आपको बता दें, अब ऐसा कुछ खबरें आपको मिलेगा कि खुश खबरी सुनकर लंग आपको दिखाने वाले हैं, इसलिए मेरा आपसे एक ही सलाह रहेगा कि समय रहते हो, जाइए सावधान नहीं, तो जिंदगी भर खून का आंसू रोना पड़ेगा, अगर अपना जिंदगी बदलना चाहते हो, अगर अपना जिंदगी में कुछ हासिल करना चाहते हो, तो आ आपको कभी खुश देखना नहीं चाहता है जो आपकी खुशी को देखकर बहुत ज्यादा परेशान होने लगते हैं जब आपको कुछ देखता है तो उनको एक ही बात समझ में आता है कि आखिर किस तरीके से आपको बरबाद किया जाए किस तरीके से आपकी खुशियों में आग लगाया जाए, यही उसका मन में चलता रहता है, इसलिए आपको अपने दुश्मन से सावधान रहना चाहिए, आपको अपने दुश्मन से दूरी बना लेना चाहिए, साप भी मरेगा और लाठी भी नहीं तूटेगा, ऐसा भयानक खेल अब आपका जीवन में होने वाल पल भर में सब कुछ तबाह हो जाएगा, पल भर में सब कुछ लकर राक हो जाएगा, जोतिश कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड कर विनती करता हूँ, अगर अभी तक आप लोग इस जोतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किये तो इस जोतिश कार्यक्रम को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें, नहीं तो आपकी जिन्दगी पूरी तरह से बरबाद हो जाएगा, आपका जीवन नरक के सम्मान हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखना दोस्तों, दो आपको बता दें, आज की भविश्यवानी ग्रिह बस एक बार इस जोतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिए, दुनिया वाले आपका तलवे ना चाटने लगे, तो फिर कहना सारी दुनिया आपकी कदमों में होगी, इतनी बड़ी और भयानक चमतकार आपके साथ होने वाला है, लेकिन एक बात आपको ध्यान में रखना होगा, क्योंकि आपको अपने वश में कर चुकी है, यह एक औरत इस औरत से आपको सावधान रहना होगा, इस औरत से आपको बचकर रहना होगा, यह औरत आपकी जिंदगी को पूरी तरह से बरबाद करके रख देगी, यह औरत आपकी जिंदगी को मिट इसलिए इस औरत से आपको सावधान रहना होगा। इस औरत से आप आप जितना ज्यादा बचके रहेंगे आपके लिए उतना ही फाइदेमंद साबित होगा। इसलिए इस बात का ध्यान रखना कि अगले 12-24 घंटे के अंदर यह एक गलती आपसे ना हो आपको बता दें। एक साथ आपके घर में दो बड़ी और शुब घटना होने का संकेत मिल चुका है। यह दो शुब घटना आपके घर में होकर रहेगा। यह शुब घटना आपकी जिन्दगी पूरी तरह से बदल कर रख देगी। जी हाँ, सच्चाई सुनकर आपका रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आपको बता दें। कुछ ही देर में कुछ बड़ा धमाल आपके जीवन में होने वाला है। जिससे आपकी जीवन पूरी तरह बदल जाएगा और आप खुशी से नाचने लगेंगे। अब रोने धोने का दिन समाप्त हो चुका है, अब रोने धोने का दिन खत्म हो चुका है, अब ऐसो आराम से आप अपना जीवन व्यतीत करेंगे, ऐसा बड़ा चमतकार आपके जीवन में होने वाला है। खुशी से नाचने लगेंगे। जी हाँ, 33 करोड देवी देवताओं के आशीरवाद से इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। इसलिए ज्योतिश कार्यक्रम को पूरा देखना, ज्योतिश कार्यक्रम को बीच-बीच में कट कर देखोगे, तो आपको कोई भी लाभ नहीं मिलेगा। इसलिए ज्योतिश कार्यक्रम को पूरा देखना, आपको लाभ की प्राप्ती जरूर होगा। क्योंकि आज का ज्योतिश कार्यक्रम आपका जन्म का राश्य, चंद्र राश्य के आधार पर आधारित है, जो की बहुत ही खास है, और खास आपके लिए इस ज्योतिश कार्यक्रम का निर्मान किया गया है, जो की बहुत ही महत्वपूर्ण और खास है, जिसमें हम आपको बताने वाले हैं। अगले 12 से 24 घंटे के अंदर आपको कौन-कौन सी बड़ी खुश्खबरी मिलने वाला है। कौन-कौन सी बड़ी सफलताएं आपको मिलने वाला है। और सबसे जरूरी बात 33 करोड देवी देवताओं के आशीरवाद से अब आपका कुंडली। में कौन-कौन सा बदलाव होने वाला है इन सभी के बारे में संपून सटीक जानकारी आपको बताएंगे। इसलिए जयोतिश कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखना आज केवल नसीब वाला ही इस जयोतिश कार्यक्रम को देख पाएगा। आप बहुत किसमत वाले हैं जो इस देख पा रहे हैं। आपका किसमत बहुत ही भाग्यशाली है। इसलिए अगले 12 से 24 घंटे के अंदर आपको यह खुश खबरी या हर हाल में मिलकर रहेगा जो आगे इस जयोतिश कार्यक्रम में हम आपको बताएंगे तो जयोतिश कार्यक्रम को आगे शुरू करेंगे। ल जरूर लिखें 33 करोड देवी देवताओं के आशीरवाद से आपका किसमत का पास पलट जाएगा। यूं कहें तो आपका किसमत का द्वार खुल जाएगा। क्योंकि अगले 12 से 24 घंटे तक 33 करोड देवी देवताओं का आशीरवाद आपके उपर सबसे अधिक बरसाने व इसलिए अगले 12 से 24 घंटे का जो समय है आपके लिए कल्यूग का सबसे भाग्यशाली समय साबित होगा। इस कल्यूग में ऐसा समय दोबारा देखने को नहीं मिलेगा। इतना अच्छा समय साबित होगा। बशर्ते आपको मेहनत करना होगा। जी हाँ, आपको बता दे। आप मेहनत के दम पर हर वह चीज हासिल कर सकते हैं जो आपका किस्मत में भी नहीं लिखा है। क्योंकि अगले 12 से 24 घंटे का समय ही आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। यह समय आपको लाभ दिलाने वाला रहेगा। इस समय आपको सभी प्रकार का लाभ मिलेगा आज की यह घटना आपका जिंदगी बदल कर रख देगा। आपको बता दें इतनी बड़ी खुश्खबरी मिलेगा कि जिनके बारे में आपका भी सपने में भी नहीं सोचे होंगे। आपको बता दें अब आपका जिंदगी में अचानक बहुत बड़ा और भयानक चमतकार होने वाला है जिससे आपके आस पडोस में हडकंप मच जाएगा आपको बता दें प्रभू क्या लीला अपरंपार है और इसलिए आपका राश्य पर प्रभू का कृपा द्रिष्टी पड़ चुका है तथा आपका राश्य में कुछ इस प्रकार का ग्रह गोचर का निर्मान ह हो रहा है कि एक साथ आपको पांच बड़ी और भयंकर सफलता मिलने वाला है जिन्हें देखकर आस पास के लोग कहेंगे वाह क्या नसीब है काश आपके जैसा मेरा भी नसीब होता और आप भी कहेंगे धन्य हो प्रभू आपकी महिमा अपरंपार है आपने तो मेरा जिंद साथ चमतकार होने वाला है उसे देखकर आप खुशी से गदगद हो जाएंगे आपको बता दें भगवान शनीदेव महाराज और धन का देवता भगवान कुबेर महाराज जी मिलकर आपका जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन करने वाला है आपका ग्रह गोचर में इसा मौका जिंदगी में दोबारा फिर नहीं मिलेगा इसलिए इस मौके को हाथ से जाने मत देना वरना राजस्थान आपका जिंदगी पूरी तरह से बरबाद हो जाएगा और अगर इस मौके का फाइदे आप उठा लिए तो जिंदगी में आपको कभी भी दुख पूरा जीवन खुशी से आप व्यतीत करोगे, आपको बता दें, इस समय इन साथ चीजों पर आपको ध्यान पूर्वक ध्यान रखकर काम करना होगा, फिर देखना, आपका जिन्दगी में जो बड़ा चमतकार होगा, जो बड़ा घटना होगा, उससे आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा, अगर मेरा कहा एक भी बात गलत निकला, तो मैं भविश्यवानी करना छोड़ दूँगा, मैं भविश्यवानी करना आज से ही बंद कर दूँगा, लेकिन आपको बता दें, बाला जी महराज के आशीरवाद से आपको अगर ऐसा मौका मिला है, तो इस मौके को हाथ से जाने मत देना, इस मौके का फाइदा आप अवश्य उठाएं, आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा, साथ ही वह साथ बातें कौन सी हैं, जिन्हें आपको ध्यान में रखकर सभी कामों को सावधानी पूर्वक करना होगा, आईए इसके बारे मे एक लाइक जरूर कर दें, साथ ही प्रभु श्री राम की जो भी सच्चे भक्त इस जोतिश कार्यक्रम को देख रहे हैं, वह सभी लोग नीचे दिये गए, कमेंट बॉक्स में पांच बार जय श्री राम जय श्री राम अवश्य लिखें, कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखने के लिए बिलकुल भी कंजूसी नहीं करना है इस बात का ध्यान रखना अब आपका जिंदगी में अचानक बहुत बड़ा उलट फिर होने वाला है क्योंकि ग्रिह गोचर में बहुत बड़ा बदलाव हो चुका है इसलिए आज आपके जीवन में बहुत बड़ा चमत संकेत मिलेगा उसका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा उसका जीवन धन धान्य से भरपूर हो जाएगा बहुत किस्मत वाला होगा बहुत भाग्यशाली होगा जिसे यह संकेत मिलेगा देवों का देव महादेव जी का लीला अपरमपार है इसलिए अब आपके जीवन म कोई बुजुर्ग व्यक्ती आये, या फिर कोई पागल इंसान आये, और आप से खाने के लिए भोज की मांग करें, तो समझ जाएगा कि अब आपका जिन्दगी बदलने वाला है। अब आपका जीवन में बदलाव होने वाला है, क्योंकि वह बुजुर्ग व्यक्ति और वह पागल व्यक्ति कोई और नहीं बलकि खुद देवों का देव महादेव जी होंगे जो किसी बुजुर्ग का रूप लेकर या फिर किसी पागल का रूप लेकर आपके घर आने वाले हैं आपका अंतिम परीक्षा लेने के लिए अगर आप इस अंतिम परीक्षा में सफल हो गए तो आपको सफल होने से दुनिया का कोई भी ताकत रोक नहीं सकता है सफलता आपकी कदम चूमेगी